हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका C tutorials by get it clear में। सो गाइस, आपको जैसे कि पता है, हमने पिछले कुछ सेशंस जो इंटर रिलेटेड थे, जैसे कि पॉइंटर्स, एरेज एंड स्ट्रिंग्स, हमने वो कवर किए। देन हमने उसके कुछ एमसीक्यूज भी आपके साथ डिस्कस किए थे गाइस। तो टेंशन की बात नहीं है गाइस, हम लोग आपके लिए और भी एमसीक्यूज लेके आने वाले हैं। जैसे ही ये सी के ट्यूटोरियल सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, हम आपके लिए वीकली दो बार आपके लिए एमसीक्यूज के सीरीज लेके आया करेंगे, जिसमें आपका नॉलेज हम टेस्ट करेंगे। एंड अगर आपको कोई हेल्प लगेगी देन आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में या फिर हमारी ईमेल आईडी पे या फिर हमारे Facebook के पेज पे लाइक करके वहाँ पे हमें आप मैसेज कर सकते हैं गाइज। सो गाइज, आज हम आपके लिए जो सेशन लेके आए हैं that is very important, preprocessors and macros का कंसेप्ट है गाइज। सो गाइज, प्री प्रोसेसर्स तो हमने आपको ऑलरेडी एक बार इंट्रोडक्शन दे दिया था कि क्या होते हैं। अगर आप लोग इसको याद कर पाएँ तो गाइज, क्या आपको पता है कि ये हमने किन कौन से सेशन में कवर किया था? अगर नहीं गाइज तो ये हम मैं आपको बता दूं, हमने कंपाइलेशन प्रोसेस इन सी में इस चीज़ को कवर किया था। सो गाइज, आइए हम क्विकली देखें कि ये क्या होता है। तो गाइज, यहाँ पे अगर हम प्री प्रोसेसर की बात करें तो it is not the part of the compiler but it is a separate step in the compilation process. So guys, जब हमने आपको कंपाइलेशन प्रोसेस पूरी एक्सप्लेन की थी तब हमने आपको बताया था कि प्री प्रोसेसर का क्या काम होता है एंड ये कंपाइलर को किस तरीके से हेल्प करता है। In simple terms, a C preprocessor is just a text substitution tool and it instructs the compiler to do the required pre-processing before the actual compilation. So guys, जैसा कि हमने आपको एक्सप्लेन किया था कि जो सी के प्री प्रोसेसर्स होते हैं वो आपके प्रोग्राम में कुछ डेटा को इंजेक्ट करने का काम करते हैं, जो कि आपने जो कोड लिखा होता है उसके कंपाइलेशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है गाइज। और गाइज, हमने आपको ये बताया भी हुआ है कई बार एग्जाम्पल्स में कि कैसे आप यूजिंग हैश आप उसको क्या बोलते हैं, आपके प्री प्रोसेसर्स को उसमें डिफाइन करते हैं आपके प्रोग्राम के अंदर। सो गाइज, क्या आपको याद है कि आप हर प्रोग्राम के अंदर हैश इंक्लूड लिखते हैं? So guys, hash include is also an example of preprocessor. जो हमारा इंक्लूड है वो भी हमारा एक प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव आप उसे कह सकते हैं गाइज। तो गाइज, आइए हम आपको ये स्क्रीनशॉट दिखाते हैं जो हमने हमारी कंपाइलेशन प्रोसेस में से उठाया है गाइज। जब हमने आपको वो एक्सप्लेन की थी कि कंपाइलर प्रोसेस, प्रोसेस जब शुरू होती है देन उसमें आपका जो प्री प्रोसेसर है वो आप देख सकते हैं कि कंपाइलर के जस्ट पहले आता है एंड ये जो आपने कोड लिखा होता है उसको एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करके कंपाइलर को इनपुट देता है। मतलब आपने जो भी चीज़ें उसके अंदर इंक्लूड की होंगी या फिर उसमें हेडर लेवल पे कुछ आपने डिफाइन किया होगा, जैसे कि हमारे Macros होते हैं, अगर आपको पता है, जो कि हम अभी कवर करने वाले हैं, तो वो सबको वो कंपाइलर में जाने के पहले ही कोड में आपके उन सब चीज़ों को वो एक्सपेंड करके उनके लिए अगर उसे कुछ लोड करना होता है देन वो सब वो सी की लाइब्रेरी से लोड करके आपके एक्सपेंडेड सोर्स कोर्स के अंदर, सोर्स कोड के अंदर डालेगा एंड देन आपके कंपाइलर को पास कर देता है गाइज। सो गाइज आइए आगे बढ़े एंड हम यहाँ पे देखते हैं कि सी में कुछ प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स जो हैं जो आपको सी की लाइब्रेरी प्रोवाइड कराती है वो ये हैं गाइज, जिसमें से आपने इंक्लूड तो हर बार हमारे प्रैक्टिकल सेशन में देखा हुआ है, ये तो हमें लिखना ही पड़ता है अगर हमें स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट यूज़ करना है हमारे प्रोग्राम में तो। बट हमने उसके अलावा कोई और लाइब्रेरी अभी तक यूज़ करके देखी नहीं है जो कि हम आपको दिखाएंगे हमारे आने वाले मिसलेनियस सेशंस में गाइज। देन अगर आप डिफाइन की बात करें तो गाइज आपने इसके बहुत सारे क्वेश्चंस या फिर बहुत सारे एग्जांपल्स देखे होंगे जहाँ पे आपको आउटपुट पहचानना होता है जब भी आपको एग्जाम में अपीयर होते हैं। तो गाइज डिफाइन जो होता है हमारा एंड <clears throat> ये सब जो होते हैं ये हमारे लिए Macros को लिखने का काम करते हैं गाइज। सो गाइज यहाँ पे Macros की बात आती है कि मैक्रो क्या होता है, तो मैक्रो जो होता है गाइज वो using define directive of preprocessor आप उसको डिफाइन करते हैं एंड एक मैक्रो जो होता है वो आपको आपके प्रोग्राम में बहुत सारे तरीके से हेल्प कर सकता है। वो कैसे, वो हम आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे गाइज। सो गाइज यहाँ पे अगर हम प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स जो हमें सी की लाइब्रेरी प्रोवाइड कराती है उनकी बात करें तो ये हैं guys, include, define, undefine, if defined, if not defined. So guys ये जो यहाँ पे इफ डेफ है गाइज इसका मतलब है if defined, if end def है गाइज इसका मतलब है इफ नॉट डिफाइंड। एंड अगर हम राइट हैंड साइड में बात करें तो यहाँ पे है if else, else if, then आपका है एंड इफ, देन आपका है एरर, देन आपका है प्रैग्मा गाइज। सो गाइज इन सब का कुछ ना कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपनी अपनी जगह इंपॉर्टेंस है अपनी अपनी जगह पे। अगर आप देखें कि एरर जो होगा वो आपको एक एरर डिफाइन करने का काम करेगा या एक एरर थ्रो करने का काम करता है guys based upon some condition. अब वो कंडीशन आप क्या कर सकते हैं, इफ में चेक कर सकते हैं या फिर आप इफ डिफाइन से भी चेक कर सकते हैं। इसका यूज़ हम आपको करना सिखाएंगे हमारे आने वाले प्रैक्टिकल सेशन में। सो गाइस जल्दी से आगे बढ़ते हैं एंड हम यहाँ पे आपको एक एग्जांपल लेके आए हैं कि आप लोग हैश इंक्लूड का यूज़ कैसे करते हैं कोड में। सो गाइज ये तो आपने हर प्रैक्टिकल सेशन में देखा ही है। सो गाइज अब आगे बढ़ते हैं एंड Macros की बात करते हैं। अब macro is a segment of code which is replaced by the value of the macro. Macro is defined by hash define directive. So guys यहाँ पे सी में जो एक मैक्रो है वो क्या होता है कि आपको दो तरीके से हेल्प करता है, या तो आप कांस्टेंट डिक्लेयर कर सकते हैं या तो आप वहाँ पे फंक्शंस बना सकते हैं एंड उन Macros को आप आपके प्रोग्राम में कभी भी यूज़ कर सकते हैं गाइज। तो सी के अंदर जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि दो टाइप के Macros होते हैं, एक ऑब्जेक्ट लाइक Macros होता है, एक फंक्शन लाइक Macros होता है, जो कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है गाइज कि ऑब्जेक्ट लाइक जो होगा वो जैसे ही आप कोई कांस्टेंट डिक्लेयर करते हैं जिसकी वैल्यू आप कभी चेंज नहीं करने वाले हैं, देन आप ऑब्जेक्ट लाइक Macros का यूज़ करेंगे। जैसा कि हमने लेफ्ट हैंड साइड के एग्जांपल में आपको दिखाया है कि आपने एक पाई नाम पाई नाम का कांस्टेंट डिक्लेयर किया है जिसकी वैल्यू आपने 3.14 दे दी है। जब भी आप पी आई जो पाई है इसको आपके प्रोग्राम में कहीं पे भी यूज़ करोगे तो वहाँ पे आपको हमेशा उसकी वैल्यू 3.14 रिटर्न कर दी जाएगी। सिमिलरली आपके फंक्शन लाइक Macros जो होते हैं उसका एग्जांपल हमने आपको राइट हैंड साइड पे दिखाया है जो कि है hash define product A B A into B. So guys अगर आप लोग इसको रिलेट कर सकते हैं तो यस, ये जो है हमारे आप अभी जो आपका रिसेंट में जूनियर ऑफिसर आईटी का पेपर हुआ था उसमें यही मैक्रो आप लोगों से पूछा गया था। तो हम इसको भी आज देखेंगे कि ये क्या से कैसे काम कर रहा है गाइज। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि ये आपने एक प्रोडक्ट नाम का फंक्शन डिक्लेयर कर दिया है जिसमें आप दो पैरामीटर्स पास कर रहे हो ए एंड बी, एंड आप उनका क्या कर रहे हो ए इंटू बी करके उसकी वैल्यू रिटर्न कर दे रहे हो। तो गाइज ये दो तरीके हुए जिसमें आप एक ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट लाइक मैक्रो को डिफाइन कर सकते हैं एंड एक आप फंक्शन लाइक मैक्रो को डिफाइन कर सकते हैं। सो गाइज इन दोनों को आप ध्यान रखिएगा, हम आने वाले हमारे प्रैक्टिकल सेशन में आपको इनका यूज़ करके दिखाएंगे कि ये कैसे होता है। गाइज यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जूनियर ऑफिसर आईटी का पे-, पेपर हुआ था उसमें आप लोगों ने अगर उसका आंसर 49 मार्क करके आए थे तो वो आंसर एकदम गलत होगा। क्यों गलत होगा हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि ये नॉर्मल फंक्शन की तरह काम नहीं करता है। यहाँ पे इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आता है गाइज। ओके, तो आगे हम बढ़ते हैं। एंड गाइज यहाँ पे सी की लाइब्रेरी में कुछ आपको प्री डिफाइंड Macros भी मिलेंगे। ये प्री डिफाइंड Macros इसलिए होते हैं ताकि आपको इनको डिफाइन ना करना पड़े एंड आप इनकी हेल्प आपके प्रोग्राम में कहीं पे भी ले सकते हो। ये स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट डायरेक्टरी में ही आपको मिल जाते हैं। अगर आप डेट मैक्रो का यूज़ करेंगे देन आपको वो M M M D D Y Y Y Y के फॉर्मेट में आपको करंट डेट से, अ, प्रिंट कर देगा जहाँ पे भी आप इसको यूज़ करोगे। आप टाइम का यूज़ करोगे देन आपको ये आवर्स मिनट एंड सेकंड्स के फॉर्मेट में टाइम रिटर्न करेगा। फाइल आपको करंट फाइल नेम देता है, लाइन आपको करंट लाइन नंबर देता है and S T D C it is defined as 1 when compiler compiles with the ANSI standard. So guys ये आपको 1 वैल्यू रिटर्न कर देगा अगर आपने इसमें ANSI स्टैंडर्ड यू आपका जो कंपाइलर है अगर वो ANSI स्टैंडर्ड फॉलो करके कंपाइल करता है तो। ओके गाइज, तो हम आगे बढ़ते हैं। सो गाइज, अ, हमारा ये थ्योरेटिकल सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। प्रैक्टिकल सेशन के लिए आप हमारे साथ बने रहें। नेक्स्ट जो सेशन होगा हमारा वो हमारा प्रैक्टिकल सेशन होगा प्री प्रोसेसर एंड Macros के ऊपर। एंड गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे गेट इट क्लियर चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.